हलो मेरे नाम है चंद्रहास, श्टडी स्मार्ट में आपका स्वागत है, दोस्तों IB ACIO का एक्जाम हो चुका है और इस एक्जाम को ले करके बहुत सारी चर्चाएं आपको सुनने में आ रही होंगी, आपने देखा भी होगा बहुत कुछ, फिलहाल मैं अपनी बात करता हूँ मैं पिछले 2-4 दिनों से बाहर था, तो मैं इस एक्जाम को कवर नहीं कर पाया, ना तो इनालसिस आपको देखने को मिली, मैं बाहर था इस वजा से, लेकिन जब से मैं वापस आया हूँ, तब से इसी एक्जाम को ले करके बहुत सारी चर्चाएं हैं, मेरे मेल पर भी के सामने रखता हूँ, अब एक्जाम तो मैंने दिया नहीं है, यह जो वीडियो होगा, यह आप लोगों के द्वारा जो बातें बताई गई हैं, उसी के अधार पर मैं बता रहा हूँ, हो सकता है, कुछ बातें गलत भी हो, क्योंकि मैंने तो एक्जाम दिया नहीं है, फिर सुलूशन क्या हो सकता है, कि इस समस्या से आपको थोड़ा सा छुटकारा मिल जाए, सारी चीजों पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, तो सबसे पहले गर हम देखें कि समस्या क्या थी, तो टोटल जो समस्या थी, वो तीन इसको मैंने भागों माटा हुआ है, कि पू ले थे, एक घंटे के अंदर सारी प्रक्रिया और एक्जाम का होना नहीं था, एक घंटे में आपको सौ कोशन करने थे, चार सेक्शन के कोशन थे, लेकिन यहां पे बहुत सारे लोगों ने, यहां तक कि मेरे छोटे भाई ने वे एक्जाम दिया था, उसने मुझे यही बत दिया ही नहीं गया, तो एक्जाम को ले करके मैं बात करूँ तो ज्यादातर लोगों को 40-45 मिनट ही मिले एक्जाम को देने के लिए, जो कि मेरे ख्याल से सही बात नहीं है, ऐसा होना नहीं चाहिए, और इसका एक मेन रीजन क्या था, यह जो खराब सेंटर मेनेजमेंट है इस बात को ले करके मैं मानता हूँ, क्यों कि यहां पर देखने को ये मिला था कि संड़े को ही बहुत सारे सेंटर बुक होगे पहले से, क्योंकि आई भी बगएरा के एक्जाम थे, उसके साहसाथ, आई भी पियस के एक्जाम थे, मैंने सुना कि बिहार पुलिस का भी कोई था तो ऐसे बहुत सारी एक्जाम थे जिसकी वजासे सेंटर हो सकता है प्रॉपर ना मिल पाए हो और जो सेंटर पर मौझूद टीचर से साथ उनकी भी ट्रेनिंग प्रॉपर ना हो पाई हो उनको कोई अनभव ना रहा हो इस तरह कि एक्जाम को कराने का में समस्या क्या वत्यों करते हैं पर पर को नंबर होता है और जो कोड होता है दोनों मैच होना चाहिए एक ही कोड के दोनों होने चाहिए वर ना कैसे 서 तो आप है मिला उसमें वह गई होगा तो हो चैएंगे तो bao यूर प्रपर ट्रेंग नहीं लिए थी पेपर अलग बट रहे थे फिर उसको रोका जा रहा था कि रुकिये आपका ये बदल गया है तो यह सारे प्रक्रिया जो है घंटे के अंदर जिसको कहा जा रहा था बाद में सेंटरों पे कि आपको पूरा बाद में प्रपर टाइम दे दिय होना चाहिए तो काफी प्रतिष्ठिट यह आपकी पोष्ट के लिए एक्जाम था तो ऐसा नहीं होना चाहिए था और यहां पे जो दूसरे सबसे बड़ी समस्य थी पहली और तीसरी समस्य चोंड करके पूंचे के सवालों को लेकर के बहुत बड़ी समस्या थी पूंचे क कहा रहे हैं कि किसी एक वेबसाइट से ही उस वेबसाइट ने जो अपने प्रैक्टिस के लगातार पोष्ट करती रहती है वहीं से जो पेपर था उसी को सेट कर लिया गया था और कहा जा रहा है कि टाइम एंड डिस्टेंस को लेकर के वहां पे 15-18 कोश्ट मतलब मैं टोट कितने सारे सवाल पूचना यह कोई सभी पैटर नहीं होता है पेपर को लेकर के जहां तक मुझे लगता है और जी के का कोश्टन जो आया था जी के के भी कोश्टन में मेरे कहाँ से परिंट अफेर से ज्यादा कोश्चन पूशे गये थे जी के जैसे पैटर्ण पूशे जाते हैं वैसे आपके पूशे नहीं गये थे तो यह जो पेपर को समस्या थी कि सवाल सही नहीं आए थे कई सारे सवालों के जो एंसर थे वही गलत थे मतलब ऑप्शन गलत दिये गये थ कि बहुत सारे बच्चों ने बहुत सारी मेहनत की थे एकजाम को ले करके हलाकि मैंने 2012 में जो पेपर दिया था तो जो पेपर था पेपर तो बढ़िया सट था मतलब ऐसा कुछ नहीं था कि एक ही जगह से सवाल पूचे गए थे काफी अच्छा पेपर आया था मतलब एक ल ज्यादा ज्यादा 40 कोशन की हैं 40-45 है 40-50 कोशन कर पाएं और यहां पर फाइदा उन लोगों को मिलेगा अगर कहीं कहीं पर अच्छी जगह पर गया होगा ऐसा नहीं है कि 100% सेंटर ही गलत गया हर जगा ऐसा हुआ कि खराब मैनेजमेंट था लेकिन अगर 10% जगह पर भी स 70-50 से 70 कोशन हल किये होंगे सही सही तो ऐसे लोगों के सेलेक्शन होने के चांसे अच्छे मतलब जो कहते हैं कि एक्जाम में ट्रांस्परेंसी हो उसका अभाव देखने को मिला तो इसके लिए आप कर क्या सकते हैं आपके पास देखिए हम भारत देश में रहते हैं हमारा चैस लोकतान्त्रिक देश है और आपको पता है यहां पर एस स्टूडेंट से लग बीधर कर सकते हैं कि आप अपने हग की बात कर सकते हैं यह आपकाishing है अगर आपको लगता है कि आपके साथ नाइंसाफी हुई है तो आप अपने हग की बात कर सकते हैं आप तो यहां पर सीधे पोर्टल भी हमको गौर्वर्मेंट की तरफ से प्रवाइट किया गया है प्रदान मंतरी जी से सीधे अपनी बात को कह सकते हैं कि ऐसा ऐसा हुआ और होना चाहिए था एक प्रॉपर फॉर्मेट में मतलब वहां पर गुस्सा दिखाने के अपनी जुरूत नहीं है कि आप गुस्से में किसी को गाली लिख दीजिए और कुछ कर दीजिए वह करने जुरूत नहीं है बलकि अपने बात को सलीके से धंग से वहां पर पेश करें जिससे ऑपकी वारत को समझा जाए और पढ़ाजाए और जितना ज्यादा से ज्यादा आप प्रचारित करेंगे जितना ज्यादा से ज्यादा आप ले जाएंगे घृ की दिना में हमने देखा है कि एगर ऐसा exam होता है जहांपे ऐसा लगता है कि paper सही ढंक से नहीं हुआ बहुत खराब था management था ऐसा नहीं था कि वहाँ पे जो paper के जो एक कहते हैं न कि एक कहते हैं standard procedure होते हैं उनको follow नहीं किया गया है तो हम पे paper cancel होते हैं फिर से paper होता है या फिर उसका कुछ और इलाज निकाला जाता है तो वहाँ पे जब हुआ है तो आप अगर करेंगे तो आपके साथ भी होना ही होना है तो आप भी अपनी कमर करेंगे और आप भी अपने देखें सारे messages देखें हो सकता हैं सही तरीके सही ढंक से रखए mirror मतरी हमारे हैं उसके सामें रखए परकी को उसुनेंगे और उनका हल आपको जरूर देखने को मिलेगा क्यों कि यह ऌटी इघ्याम किसी और राजना सिंग उनके साथ थे अपनी बातों को शेयर कर सकते हैं जरूर आपकी बातों संग्यान में लिया जाएगा मेरी तरफ से भी आपको यही सला है कि अगर इतने कदम उठाते हैं तो आपको भी तो जरूर आपको मिलेगा और आप भी संतुष्ट हो पाएंगे और हो सकता आई भी का एक्जाम फिर से हो सही तरीके से हो टाइम फ्रेम इसका बढ़ सकता है जैसे अभी हमने देखा था कि पिछली बार हुआ था साइध रेलवे का एक्जाम हुआ था जिसमें धानलिया देखने को मुझे इस एक्जाम में जोड़ा गया था कि जो लोग नकल करके आये होंगे पास्वेंगे उसमें से निकल जाएंगे तो ऐसे कुछ समस्या समाधन इसमें भी निकल सकता है वो जब हम आप मिलकर कैसे कदम उठाएंगे तो जरूर होगा तो इस वीडियो में बस इतना ही मुझे लगता है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी